Hello everyone, welcome back to the channel. दोस्तों, हमने बात की थी पिछली वीडियो में कि स्टेजेस ऑफ डेवलपमेंट कौन-कौन सी होती हैं। आज इस वीडियो में हम स्टेजेस ऑफ डेवलपमेंट को डिटेल में डिस्कस करने वाले हैं। तो स्टार्ट करते हैं first stage, that is infancy, या जिसको बोला जाता है शैशवावस्था। शैशवावस्था या इन्फेंसी जो जन्म से लेके और दो साल तक मानी गई है, तो इसके बारे में हम डिटेल में अभी पढ़ेंगे। सो वैलेंटाइन, वैलेंटाइन ने बोला है कि जो इन्फेंसी जो है वो आइडियल पीरियड ऑफ लर्निंग है। ठीक है, किसने बोला है? वैलेंटाइन ने कि infancy is the ideal period of learning. ठीक है, लर्निंग का आइडियल पीरियड किसको कहा गया है? इन्फेंसी को। किसके द्वारा? वैलेंटाइन के द्वारा। You just have to remember this thing only. अब आती है बात कि इन्फेंसी है क्या और इसके बारे में क्या-क्या एस्पेक्ट्स जो हैं वो उभर कर सामने आते हैं हमारे पास। तो सबसे पहली बात कि infancy is most important period of life. सबसे इम्पोर्टेंट जो समय होता है, जो काल होता है हमारे डेवलपमेंट का, वो इन्फेंसी होता है। इसको फाउंडेशन ऑफ फ्यूचर लाइफ भी बोला जाता है, यानी कि हमारा जो भविष्य की, हमारी जो भविष्य का जीवन जो है उसका बेस किसको बोला जाता है? इन्फेंसी को, यानी कि फाउंडेशन ऑफ फ्यूचर लाइफ। इसको आइडियल एज ऑफ लर्निंग भी बोला जाता है। और आइडियल एज ऑफ लर्निंग के बारे में किसने बात की है? वैलेंटाइन ने भी बात की है। उसके अलावा अगर बात करें तो ये जो स्टेज है इन्फेंसी जो है, इसके अंदर हमारी इरेशनल थॉट्स जो हैं वो हावी रहती हैं और इसको इसीलिए इसको बोला जाता है स्टेज ऑफ इरेशनल थॉट, यानी कि कोई भी लॉजिकल थॉट नहीं आती इस समय में। ठीक है, जो भी बच्चा सोचता है that is without any logic. ठीक है, लॉजिक जो है वो अब तक उभर कर सामने नहीं आया है हमारे पास बच्चे के अंदर। किस काल में? इन्फेंसी के काल में। इसकी कैरेक्टरिस्टिक्स की बात की जाए तो कैरेक्टरिस्टिक्स जो हैं वो कहती हैं कि इस काल के अंदर, यानी कि शैशवावस्था या फिर इन्फेंसी के अंदर बच्चा जो है वो डिपेंड रहता है मोस्ट ऑफ the time दूसरों के ऊपर। ठीक है, क्योंकि बच्चा तो कुछ करता नहीं है, ना उसके पास लॉजिक है, ना रेशनल थॉट्स हैं। ठीक है, तो वो अपने बेस पे कुछ नहीं कर पाता है और ना ही उसका इतना डेवलपमेंट हुआ है, फिजिकल डेवलपमेंट भी इतना नहीं हुआ है कि वो कुछ ज़्यादा कर पाए। सो वो सबसे ज़्यादा इस काल में क्या होता है, डिपेंड होता है दूसरों के ऊपर, चाहे वो मम्मी पापा हों, चाहे वो भाई बहन हो, या फिर कोई भी उसके आसपास एनवायरनमेंट में जो भी होता है उन चीज़ों पे वो क्या होता है, डिपेंड होता है। दूसरी बात, इस स्टेज के अंदर, इन्फेंसी के अंदर सेल्फ लव जो है वो काफ़ी हद तक ज़्यादा होता है, यानी कि बच्चा जो है वो सेल्फ असर्टिव होता है। ठीक है, खुद के बारे में सोचता है, खुद के विचारों को वो महत्व देता है। Next is lack of morality. ना उसके अंदर कोई किसी टाइप की मोरालिटी होती है, उसको नहीं पता कि कहाँ उसको टॉयलेट करना है, कहाँ उसको, मतलब कोई भी काम जो करना है, whatever he feels he do that. ठीक है, he do not think about the moral values, क्योंकि अब तक उसके अंदर मोरल, मोरालिटी का विकास नहीं हुआ है, मौलिकता, नैतिकता का विकास उसके अंदर नहीं हुआ है। ठीक है, उसके बाद इंस्टिंक्ट बेस्ड बिहेवियर, इंस्टिंक्ट क्या होते हैं, जो हमारी मूल प्रवृत्तियाँ होती हैं, जैसे कि भूख लगना, प्यास लगना, उसी के हिसाब से वो बच्चा जो है वो क्या करता है, कैरेक्टर सॉरी बिहेव करता है, ठीक है। उसके बाद यानी कि जो इन्फेंसी है वो क्या है, इंस्टिंक्ट बेस्ड बिहेवियर शो करती है। उसके अलावा रिपीटिशन टेंडेंसी आती है बच्चे के अंदर, एक ही चीज़ को बार बार वो रिपीट करता है। उसके अलावा next is high high curiosity, बच्चे के अंदर इस समय पर इन्फेंसी के अंदर हाई क्यूरियोसिटी होती है, यानी कि उस, उसकी कुछ भी जानने की इच्छा है या फिर कुछ करने की इच्छा है वो क्या होती है, हाई होती है। उसके बाद आता है हमारे पास लर्निंग बाय इमिटेशन। इस एज के अंदर बच्चा जो है वो इमिटेट करता है चीज़ों को, ठीक है, नकल करता है, इमिटेट करता है और उसी से वो चीज़ें अपने अंदर डेवलप करता है, सीखता है। उसके बाद rapid rapidity in physical development, यानी कि ये काल जो है, शैशवावस्था जो है, इन्फेंसी जो है, ये इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट है इन्फेंसी का, इसलिए मैंने इसको लास्ट में लिखा है। और इसके अंदर क्या होता है कि इन्फेंसी जो है इसके अंदर रैपिडली फिजिकल डेवलपमेंट होता है, यानी कि जो फिजिकल डेवलपमेंट है बच्चे का वो काफ़ी तेज़ी से होता है देन अदर एजेस और other you know stages of the development. तो एक बार फिर रिवाइज करते हैं कि जो कैरेक्टरिस्टिक्स हैं, यानी कि बच्चा जो है डिपेंड रहता है दूसरों के ऊपर ज़्यादा, उसके बाद सेल्फ लव जो है वो ज़्यादा होता है उसके अंदर, मोरालिटी नहीं होती है बच्चे के अंदर इस एज में, नैतिकता के गुणों का कोई विकास नहीं होता है, इंस्टिंक्ट बेस्ड बिहेवियर करता है, उसको भूख लगती है तो वो वैसा ही बिहेवियर करेगा, ठीक है, तो ये सब चीज़ें उसके अंदर अ, होती हैं। उसके बाद रिपीटेशन टेंडेंसी होती है, रिपीट करता है चीज़ों को, हाई क्यूरियोसिटी होती है किसी भी चीज़ को जानने की, ठीक है, लर्निंग बाय इमिटेशन जो है वो भी इसी के अंदर शामिल होती है। और सबसे इंपॉर्टेंट जो है, जो फिजिकल ग्रोथ जो होती है वो रैपिड होती है इस एज में। उसके बाद आती है हमारे पास अर्ली चाइल्डहुड, जिसको पूर्व बाल्यावस्था बोलते हैं। तो अर्ली चाइल्डहुड का जो समय है वो है तीन से पाँच साल, यानी कि three to five years. Three to five years की अगर सॉरी अर्ली चाइल्डहुड की अगर बात करें तो इस एज में बच्चा जो है वो स्कूल जाने के लिए रेडी हो जाता है, यानी कि स्कूल में भेजने लग जाते हैं बच्चे को। देखा भी होगा आपने अपने आस पास में तीन साल के बच्चों को हम स्कूल भेजने लग जाते हैं, उसको प्ले एज या फिर उस एज में क्या होता है कि बच्चा स्कूल जाना स्टार्ट कर देते हैं अर्ली चाइल्डहुड में, तो स्कूल गोइंग एज भी, एज भी उसको बोल सकते हैं। Next we have slow and steady growth. इस एज के अंदर कंपैरेटिवली इन्फेंसी से धीरे जो है ग्रोथ होती है बच्चे की, ठीक है, जो फिजिकल डेवलपमेंट है वो धीरे होता है। उसके अलावा gross and fine motor skills can be seen. अब gross and fine motor skills क्या होती हैं, जो हमारी मोटर स्किल्स होती हैं, यानी कि बॉडीली मूवमेंट जो होते हैं हमारे, उनसे रिलेटेड जो भी काम करता है बच्चा वो हमें देखने को मिलते हैं बच्चे की इस एज में, अर्ली चाइल्डहुड में। उसके अलावा अगर बात करें Can use, जो बच्चा है वो the child can use what symbolic thought to perform task. अब उसके दिमाग में सिंबल्स बनने शुरू हो जाते हैं, ठीक है। सिंबॉलिक थॉट जो है वो डेवलप होने लगती है, बच्चा टॉकेटिव हो जाता है, बच्चा काफ़ी बातें करने लगता है इस एज में, ठीक है। उसके अलावा अगर बात करें तो फियर टू बीइंग अलोन और डार्क प्लेसेस, बच्चे के अंदर एक प्रकार का भय बन जाता है कि अगर वो अकेला, मतलब अकेला रहना पसंद नहीं करता है वो इस, इस उम्र में, ठीक है। उसको, उसके अंदर फियर की भावना आने लगती है, डर की भावना आने लगती है। उसके अलावा साइन ऑफ जेलसी, उसके अंदर ईर्ष्या की भावना जो है वो भी डेवलप हो जाती है इस एज तक, क्योंकि बच्चे देखे होंगे आपने कि ये खिलौना मेरा है, ठीक है, इस, आ, मतलब ऐसी हरकतें करते हैं बच्चे कि जिससे हमें पता चल जाता है कि उसके अंदर जेलसी की भावना जो है वो डेवलप हो गई है। उसके अलावा सेल्फ कंसेप्ट भी थोड़ा-थोड़ा क्या होता है, डेवलप होना स्टार्ट हो जाता है किसमें, अर्ली चाइल्डहुड में। और वो जो है बच्चा इमोशंस भी शो करने लग जाता है, यानी कि सीख जाता है, इमोशंस को मैनेज करना सीख जाता है बेसिकली, ठीक है। सो एक बार फिर से इनको रिवाइज़ करते हैं कि क्या बेसिकली है अर्ली चाइल्डहुड में। तो बच्चा स्कूल जाना स्टार्ट कर देता है, तीन से पाँच साल का बच्चा ऑब्वियस सी बात है स्कूल जाना स्टार्ट कर देता है। उसके अलावा स्लो एंड स्टडी ग्रोथ होती है, यानी कि कंपैरेटिवली इन्फेंसी की कंपैरिजन में बात करें तो स्लो एंड स्टडी ग्रोथ। उसके अलावा gross and fine motor skills हम देख सकते हैं। उसके अलावा सिंबॉलिक थॉट का बच्चा यूज़ करना शुरू कर देता है अपने कामों को करने के लिए। टोकेटिव हो जाता है बच्चा, बातें मतलब थोड़ा बातें करने लगता है। और उसके अलावा अकेला रहना पसंद नहीं करता है, ठीक है। साइन ऑफ जेलसी उसके अंदर शो होने लगती है। Develop self concept, self concept भी उसके कहीं अंदर कहीं ना कहीं डेवलप होना शुरू हो जाता है और अपने इमोशंस को जो है वो मैनेज करना शुरू कर देता है। तो। <clears throat>